हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं सन्मुखम एक बार फिर से अपने YouTube channel English Classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे ट्रांसफॉर्मेशन में रिमूवल ऑफ एडवर्ब टू। बच्चों, ये जो आपका टॉपिक है ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि हर एग्जाम में, चाहे तो बच्चों वो यूपी बोर्ड का हो, हाई स्कूल या इंटरमीडिएट, और या फिर सीबीएसई बोर्ड का हो, या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, हर किसी में बच्चों ये रिमूवल ऑफ एडवर्ब टू के बारे में क्वेश्चन आता ज़रूर है। तो आइए बच्चों, इसे कैसे हमें रिमूवल टू को चेंज करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बच्चों जो हमारा सेंटेंस होगा वो सिंपल में होता है। अब सिंपल का स्ट्रक्चर क्या मिलेगा आपको, देखिए सब्जेक्ट प्लस आपकी ऑक्सिलरी वर्ब होगी कोई, प्लस टू, टू आपका ये एडवर्ब होगा, प्लस एडजेक्टिव होगा, एडजेक्टिव प्लस टू, ये जो टू है बच्चों ये आपका इन्फिनिटिव, ध्यान रखना ये आपका एडवर्ब है टू और ये आपका infinitive to, plus B one plus other word. तो बच्चों जब हम रिमूव, रिमूवल टू को हटाएंगे, या यूं कहें कि जब हम रिमूव को टू को रिमूव करेंगे, तो उसके लिए आपका जब भी सेंटेंस बनेगा वो हमेशा कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो बच्चों इसे चेंज करने का देखिए क्या स्ट्रक्चर है कि सब्जेक्ट ऑक्सिलरी वर्ब, फिर हम बच्चों टू को किसमें चेंज करेंगे, सो में चेंज करेंगे, एडजेक्टिव के स्थान पर हम एडजेक्टिव रखेंगे, और जो आपका ये जो टू है इसके बाद बच्चों हमारी दूसरी क्लाउड चालू होती है। तो देखिए जब क्लाउड चालू होगी तो हम कंजंक्शन लगाएंगे कौन सा, दैट। फिर बच्चों जो सब्जेक्ट यहाँ होगा वही सब्जेक्ट हमारा यहाँ पर आ जाएगा, और सब्जेक्ट के बाद बच्चों देखिए या तो आपका can not plus B one plus other word, या could not plus B one plus other word. अब बच्चों ये डिपेंड करेगा आपका जो सेंटेंस दिया होगा सिंपल सेंटेंस, उसमें इज एम आर होगा तो can not, और अगर वाज या वर होगा बच्चों तो could not. तो आइए बच्चों एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे एग्जाम्पल है हमारा क्या, he is too busy to come here. तो बच्चों देखिए इसे कैसे रिमूव टू करेंगे, इसके ही को देखिए हम बच्चों जो ही आपका ही रहेगा इसके स्थान पर हम इज रखेंगे, और जो आपका टू है इसको हम बच्चों सो में चेंज करेंगे, बिजी एडजेक्टिव है बिजी को बिजी रखेंगे। अब देखिए ये जो टू है इसे बच्चों हम हटाएंगे तो देखिए क्या लगाएंगे बच्चों, कंजंक्शन that लगेगा आपका। अब होगा क्या कि जो सब्जेक्ट बच्चों यहाँ होगा वही सब्जेक्ट उठा के हम यहाँ रख देंगे। देखिए यहाँ ही है तो ही रख दिया। अब आपकी क्रिया प्रेजेंट में है तो can not कर दिया, ठीक है बच्चों। कम को देखिए मैंने कम कर दिया, हेयर को हेयर, तो बन जाएगा he is so busy that he can not come here. अब बच्चों नेक्स्ट देखते हैं। तो बच्चों इसके कुछ रूल्स भी हैं, रूल्स के माध्यम से एक एक सेंटेंस को बड़े ही बारीकी के साथ समझेंगे बच्चों। तो आइए बच्चों देखते हैं रूल्स क्या है कि यदि सब्जेक्ट निर्जीव हो तो दैट के बाद वन का प्रयोग कीजिए, किंतु वाक्य में टू भी होने पर प्रोनाउन it का प्रयोग कीजिए। तो बच्चों अगर आपका सब्जेक्ट कैसा है, लाइफ निर्जीव है, जिसे हम कह सकते हैं क्या लाइफलेस, तो वहाँ पर हम दैट के बाद वन का प्रयोग करेंगे। और यदि वाक्य में टू भी आया बच्चों, टू बी, तो वहाँ पर हम इट प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। बच्चों सेंटेंस बनाने का जो तरीका मैंने ऊपर आपको बताया था बिल्कुल वही रहेगा। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे the question is too difficult to solve, तो बच्चों इसे कैसे हम Remove too करेंगे। The question को देखिए बच्चों, हम the question ही रखेंगे, जैसे आपका है the question तो the question रखेंगे, इज को इज रखेंगे। जो आपका टू है इसे हमने सो में चेंज किया, डिफिकल्ट को डिफिकल्ट में बनना रहने देंगे। अब आपका ये जो टू हटेगा बच्चों, दैट लगाएंगे। अब हम यहाँ पर सब्जेक्ट आपका निर्जीव है तो हमने वन लगा दिया। अब प्रेजेंट में है आपकी वर्ब तो यहाँ पर मैंने can not कर दिया। सॉल्व को बच्चों हम सॉल्व रखेंगे और इट सेंटेंस के भाव के अनुसार हम बन लगा देते हैं। जैसे देखिए कि the question is so difficult, प्रश्न इतना कठिन है that one can not solve it, की कोई भी इसे सॉल्व नहीं कर सकता है। तो इट बच्चों किसके लिए आया, ये आया इट क्वेश्चन के लिए, ठीक है ना बच्चों। अब बच्चों नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट हमारा the news is too good to be true. तो इस वाक्य में बच्चों देख रहे हैं आप टू बी आया है, तो अगर आपका टू बी होगा तो देखिए कैसे बनेगा। The news को बच्चों हम the news कर देंगे, ठीक है, इज को इज रखेंगे, टू को हम बच्चों किसमें चेंज करेंगे, सो में। गुड आपका एडजेक्टिव हम गुड रखेंगे, टू को हटाएंगे बच्चों तो दैट हमारा लगेगा, और टू बी होने पर इट का यूज करते हैं। आपकी जो वर्ब है ये प्रेजेंट में है तो कैन not, B को बी रखेंगे बच्चों और ट्रू को ट्रू रखेंगे, तो ऐसे हमारा बन जाएगा the news is so good that it can not be true. आइए बच्चों नेक्स्ट देखते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट रूल्स हमारा देखिए क्या है कि यदि वाक्य में फोर के साथ कोई ऑब्जेक्ट आया हो तो फोर हटाकर ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दो। यानी कि बच्चों आपको फोर के साथ for me, for them, for him, for us, अगर ये मिलेंगे बच्चों तो हम फोर को हटा देंगे और जो ऑब्जेक्ट होगा उसे बच्चों क्या बना देंगे, उसे हम सब्जेक्ट बना देंगे। तो आइए बच्चे इसका भी एग्जाम्पल देखते हैं। The tree was too high for me to climb. अब बच्चों इसमें Remove too हम कैसे करेंगे, the tree को ट्री रखेंगे, बाज को बाज रखेंगे, टू को हटाएंगे बच्चों हम सो कर देंगे, हाई को हाई रखेंगे। अब आपका आया क्या, फॉर मी, तो बच्चों फोर हटेगा आपका, ठीक है ना। तो देखिए that, that के बाद हम जो फॉर मी है तो फोर को हटाएंगे और मी को बच्चों हम क्या बना देंगे, सब्जेक्ट I. अब देख रहे हैं बच्चों कुड को कुड रखेंगे और आपका सॉरी यहाँ पर आपका क्या है, बाज है, वैसे is M R होता बच्चों तो यहाँ पर हम can not करते हैं। अगर आपका वाज या वर है तो बच्चों क्या कर देंगे, could not कर देंगे क्लाइंब। तो आइए बच्चों एक बार फिर से देखते हैं। The tree को मैंने the tree किया, वाज को वाज, टू को सो में चेंज किया, हाई को हाई रखेंगे और फोर मी अगर आया है तो फोर को हम हटा देंगे, पर उससे पहले दैट लगाएंगे, मी को आई किया, कुड किया क्योंकि यहाँ पर बाज है, not can not अगर होता है, सॉरी, अगर आपका यहाँ पर एज एम आर होता तो हम करते हैं can not, अगर वाज वर होगा तो could not में बदल देंगे बच्चों, क्लाइंब को क्लाइंब रखेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट आपका देखिए रूल्स क्या है कि यदि वाक्य में केवल टू हो, उसके साथ टू इन्फिनिटिव ना हो तो टू के स्थान पर एक्सट्रीमली या बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट कर दो। तो बच्चों अगर आपका सिर्फ टू आया है और इन्फिनिटिव टू नहीं आया है, इसे बच्चों हम बड़ा टू कहते हैं और इसे छोटा टू, यानी कि अगर आपका सिर्फ बड़ा टू आया हो तो वहां पर हम उसे हटाकर क्या करेंगे, या तो एक्सट्रीमली करेंगे या बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट कर देंगे। आइए बच्चों एग्जाम्पल देखते हैं। बच्चों एग्जाम्पल देखिए क्या है, जैसे एग्जाम्पल है the weather is too hot. तो बच्चों इसे कैसे हम Remove Too को हटाएंगे, the weather को the weather रखेंगे, इज को इज रखेंगे, और जो आपका टू है बच्चों, टू को चेंज किया मैंने किसमें, एक्सट्रीमली में, और हॉट को हॉट रखेंगे। तो इस प्रकार से हमारा बन जाएगा the weather is extremely hot. अब बच्चों इसे हम इस प्रकार से भी बना सकते हैं कि the weather is को इज किया, हॉट को हॉट किया, और जो आपका टू है बच्चों इसको चेंज हम करेंगे किसमें, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट में। तो बच्चों इस प्रकार से हमारा बन जाएगा the weather is hot beyond the proper limit. तो बच्चों आपको आज का हमारा ये video कैसा लगा, अगर आपको हमारा ये video आज का आपका आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बच्चों मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।